करिश्मा का करिश्मा तो आप देख ही रहे हैं Madam Sir में, और आज हमारे साथ में है युक्ति जो ये करिश्मा करती है रोज। तो करिश्मा को प्ले करने में कितना मज़ा आ रहा है?
बहुत मज़ा आ रहा है, but I want to tell you, जब स्टार्टिंग में मैंने करिश्मा प्ले करना स्टार्ट किया था, because she is so, uh, बहुत ही शॉर्ट टेम्पर्ड है, तो मैं अपनी रियल लाइफ में भी वैसे होने लगी थी, पता है फ़र्क पड़ता है। But then I had to like tell my mind कि नहीं, तुम युक्ति हो, तुम करिश्मा से बिल्कुल अलग हो, करिश्मा का प्रभाव मत पड़ने दो खुद पे। But I am enjoying this character plus the love I am getting through this character. और uh, बहुत सारे शेड्स है करिश्मा में। It's, it's not just that कि she is angry, she is fearless, she has emotions, she is a wife, she is, uh, मतलब उसकी सास है, तो वो सास के साथ नोकझोंक। तो I have got a lot in this show. तो मेरे को ना कहीं से कमी नहीं लगती है शो में, as if I am doing everything. बस एक रोमांस की कमी है, लल्ला लल्ला बोलते हैं पर आता नहीं है कभी भी। सो या
तो बहुत जल्दी वो भी एंट्री शायद ले ले।
सब सही है लाइफ में, <laughs> सब ठीक है, जो है ठीक है। So I, I love Karishma Singh.
इतना प्यार मिल रहा है पूरे फैंस, मतलब ऑडियंस जो है Madam Sir को काफ़ी पसंद करती है सभी कैरेक्टर्स, और जो करिश्मा का से तो जब जो लल्ला जो ढूंढ के लेकर आने वाले हैं अब सोच, मतलब
I don't think so लल्ला दूर दूर तक आएगा। वो कहते हैं ना कभी कभी बस नाम ही चलते रह जाते हैं, वो यही होने वाला है scene. But it's fine, rest is so good because मुझे और Madam Sir को उन्होंने एग्जैक्टली कपल बना दिया है। सो आई एम द बॉय और Madam Sir, तो वो हमें वैसे ही देखते हैं कि इनकी लड़ाई हुई, फिर लड़ाई के बाद अगेन हम दोनों मिलते हैं, तो वो चीज़ें हमारे एडिट्स बनते हैं इतने सारे जिसमें literally they put romantic song और हम दोनों बहुत हंसते हैं देख के कि क्या है ये, दैट टेकिंग, मतलब उनको लग रहा है कि हम कपल है एज इन, क्योंकि हमारे बीच में ही होती है ना नोकझोंक, कोई लड़का है नहीं, तो मुझे ऐसा लगता है ऑडियंस को प्यार देखना पसंद है। आई फील दैट उनको रोमांस देखना पसंद है, है ना, है ना।
अच्छा, इतनी इंटरेस्टिंग रोल्स है, मतलब हर कैरेक्टर करने मिलता है, काफ़ी लेयर्स यहाँ पर है आपके जो चीज़ें हैं, तो कितना एंजॉय कर रही हैं पूरा?
मैं वही बता रही हूँ कि I am enjoying a lot because अभी वैसे तो you know how daily soap are like रोना पड़ता ही है बिकॉज कभी ये हो गया, कभी ड्रामा हो गया और इमोशंस आते ही हैं। But in this show emotions like, uh, the crying part is very less, so it comes मतलब, uh, हम महीने में एक आध बार, पर जब वो आता है ना तब पूरे पूरे शांति माहौल होता है सेट पे, क्योंकि उनको, उनको भी कम देखने को मिलता है वो सब, और इतना इंजॉय करते हैं हम वो emotional scenes and we literally we comes out, क्योंकि होता ही नहीं है करने को, तो वो एक्टर का भी तो एक अंदर का होता है ना कि मुझे करना है अच्छे से, क्योंकि आता ही नहीं है वो। बाकी, uh, मेरे कैरेक्टर को इतना स्पेस मिला हुआ है, जब जैसे मैंने बोला कि मुझे कोई लैकनेस फील नहीं होती, I have everything to do. और डायरेक्टर सर ने मुझे बहुत ही फ्री छोड़ा हुआ है, do whatever you want to do. So I have space and I have everything to do. सारे मेरी नोकझोंक चलती है, मेरा मैडम सर के साथ अलग एक बैंटर होता है, and then with others like Santosh, Cheeta and Billa, उनके साथ एक मेरा कॉमिक वे में जाता है। तो कॉमेडी प्लस गुस्सा plus you know the romance with madam sir, सारे इमोशंस हैं।
मतलब सारे इमोशन से भरा हुआ है पूरा मैडम सर का।
Yes yes yes, it's not just comedy show, इसमें लॉजिक है, इसमें हर, अगर आप हर, अ, अ, देखेंगे स्टोरी तो इट हैज़ अ मैसेज, और हम हर स्टोरी वो रियल स्टोरी से पिकअप करते हैं। सो इट इंस्पायरिंग है basically, and I really want people to get inspired by something. अगर आप टीवी लगा के कुछ देख रहे हो तो आप कुछ अच्छा देखो जिससे आप इंस्पायर हो, and that's what we get. लोग मुझे बोलते हैं आपने मुझे बहुत इंस्पायर किया, मुझे अब इसी में ही जाना है, मुझे पुलिस बनना है, मैं एग्जाम दे रही हूँ। लिटरली एक फ़ैन आई थी सेट पे हम सबके लिए गिफ्ट्स लेके, और उन्होंने हमें देख के, अ, एग्ज़ाम दिया आई इसका, एंड, एंड सो या तो ये बहुत अच्छी चीज़ें हैं जो हुई है मैडम सर के सेट के थ्रू।
बाकी सबके साथ बॉन्डिंग की बात करें तो द- जैसे मैडम सर के साथ एक अलग कनेक्शन है, वैसे ही भाविका है, अ, अपनी अ, सोनाली जी है, तो सब सभी के साथ कैसा कैसा बॉन्डिंग है सब?
Bhavika and me, we started a YouTube channel and oh my god, it's doing so good.
Reels में हम देखते हैं काफ़ी
Reels तो हाँ, plus, uh, we all are very positive and किसी का किसी से जैसे होता है ना कभी नहीं बनती, या अब एक था, एक ही घर में इतने सारे लोग रहते हैं तो कुछ ना कुछ कभी हो ही जाता है। बट टचवुड आज दो साल होने को है, हमारे बीच में कभी कुछ हुआ ही नहीं। Like we are there for each other and everyone knows their pit कि मेरा इतना पिट है, मेरा ये कैरेक्टर है, तो कभी कैरेक्टर्स को लेके नहीं हुआ, कभी खुद के लिए भी always we are there for each other. So मैं तभी तो बोलती हूँ कि ये शो चलना चाहिए because it, it's very hard to find a good team, good people around. तो वेरी हैप्पी एंड मेरे, मेरा हर किसी के साथ like I have a very good rapport with everyone.
ब- वर्दी जब हाँ, तो वो वो जो फीलिंग है,
आती है तो एक अलग ही फीलिंग आती है। ट्रू, ये बाल बन जाते हैं, मेकअप हो जाता है, पर जब मैं वर्दी पहनती हूँ तब जो मुझे करिश्मा वाला जो फील होता है ना, वो एक अलग ही फीलिंग है। When I perform, when I like, जब माहौल बनता है हमारे लिए कि भाई अभी ऐसा ऐसा हो गया, हम करिश्मा जाके उसको रोकती है, चाटा मारती है, तो वर्दी के साथ वो जो एक अथॉरिटी और वो फीलिंग, वो फीलिंग फील करना, it's like now I am happy, I am blessed, I feel I am loved कि मुझे यूनिवर्स ने ऐसा कैरेक्टर दिया है जिसमें you know I can feel the authority and the, and I feel so powerful, so strong. <laughs>
कभी कुछ ऐसा इंसिडेंस हुआ है कि, कि वर्दी पहन के अ, बाहर हो और हाँ
तो हम लखनऊ में शूट कर रहे थे, लखनऊ में शूट कर रहे थे, मैं एसी थोड़ा वो करूँ।
हाँ
<laughs> ला दो, ला दो, मैंने देखा over there, over there, over there, देखा हमारे रूम में आती है कि गर्मी आ गई आपको।
मतलब इतना कि मैं ब- वो हो गया पूरा। कहाँ से है? गर्मी एकदम बिल्कुल। मैं वही सोचूं, मैंने बोला हाँ।
मैं समझ गई आपको देख के। Okay, so let's start.
या।
लखनऊ में हम शूट कर रहे थे और मैं बाइक पे थी और एक बहुत ही पतली सी गली में जाना था, वो स्टैंडर्ड मतलब लोग थे वहाँ पे और <laughs> सबको लगा मैं पुलिस हूँ। लिटरली जिन्होंने हेलमेट नहीं पहना हुआ था उन्होंने फटाफट ऐसे हेलमेट पहना और वो मुझसे डर रहे थे। वो जो फीलिंग थी वाह। और और एक बार ऐसा हुआ कि हम मैंने थोड़ी मस्ती की कि मैं हम जा रहे थे ऐसे चल के, पैकअप हो गया था बट वर्दी थी, तो एक लड़का ना मतलब क्या कर रहा था वो, कुछ तो ऐसा कर रहा था कि मैंने उसको बोला क्या कर रहे हो, और वो मुझसे डर गया। नहीं नहीं मैम ऐसा कुछ नहीं, मैंने बोला चिल चिल मैं एक्टर हूँ पुलिस नहीं हूँ। बट ऐसा हुआ है लखनऊ में।
वो है ना ऐसे इंसिडेंट्स मतलब होते रहते हैं।
हाँ हुआ है लखनऊ में, मतलब नॉट इन मुंबई बट कहीं बाहर आउटडोर जाते हो तो होता है।
तो द- फिलहाल जो है द- यहाँ जो ट्रैक की बात करें अगर तो उर्मिला को जो है कन्विंस करने के लिए पुष्पा और करिश्मा दोनों आई है, तो क्या लग रहा है पुष्पा द- और करिश्मा कन्विंस कर पाएंगी?
कन्विंस कर पाएंगी कि नहीं, वही तो मतलब it's hard to convince Urmila, क्योंकि उर्मिला तो धमाल है भाई, वो अलग ही बवाल है लाइफ में, उसका अलग ही चलता है कुछ। तो पता नहीं वो अपने वड़ा पाव से इतना अटैच्ड है अपने ठेले से कि वो उसको छोड़ के हमारे साथ आ पाएगी या नहीं। बट uh, करिश्मा के इरादे भी बहुत स्ट्रांग है बिकॉज उसको मैडम सर के कातिलों को पकड़ना है, तो मुझे लगता है करिश्मा कर लेगी, बाकी देख देखो उसके लिए। <laughs>
अच्छा, और message for fans?
I love you guys, आप लोग बहुत स्वीट हो, बहुत अच्छे हो, आप लोग बहुत प्यार देते हो और uh, मैं आप सबको बहुत प्यार करती हूँ। अगर मैं कभी रिप्लाई नहीं कर पाई या कभी गिफ्ट आपका नहीं कर पाई, खोल नहीं पाई या मैं उसमें स्टोरी में नहीं डाल पाई, बट ऐसा कुछ मत समझना, मैं आप, आप सब मेरे लिए इक्वल हो and I love you guys a lot. आप लोग हैं तो हम लोग हैं, आप लोगों के लिए हम लोग यहाँ पर हैं and you guys are very important in my life and very precious. I love you all.